Hello students B S C part three के थर्ड पेपर को हम कवर करते रहे हैं और इसमें हम पिछले तीन टर्न से graphical representation of data topic जो है उसे कवर कर रहे हैं और आज उसी क्रम में हमारा ये ग्राफिकल प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा के लेक्चर का चौथा भाग है। पिछले टर्न पे हमने किया था bi dimensional two dimensional graphs के बारे में अध्ययन किया था और इसमें हमने देख लिया था कि हिस्टोग्राम या रेक्टेंगुलर डायग्राम आयत आलेख क्या हैं और स्क्वायर डायग्राम या वर्ग आरेख क्या हैं। आज हम बात कर रहे हैं वृत्तारेख, पाई या सर्कुलर डायग्राम की। तो जैसा कि आपको दिख रहा है वृत्त चित्र अथवा कोणीय चित्र समांकों के कुल योग और उनके उपभागों का तुलनात्मक प्रदर्शन करता है। वृत्त के केंद्र में 360 डिग्री का कोण एंगल होता है, नीचे आपको दिख रहा है डायग्राम। इस कुल योग के 360 डिग्री मान मानकर हम उसके विभिन्न उसके आधार पर हम विभिन्न कोणों का माप ज्ञात करते हैं। केंद्र से इन भागों के कोण बनाकर वृत्त को अलग अलग खंडों में सब डिवाइड करते हैं। जैसा आपको दिख रहा है, सेंटर से हम लेते हैं और 360 डिग्री हम इसको मानते हैं क्योंकि ये सर्कल है, और फिर उसको सब डिवाइड करके हम निरूपित करते हैं। तो ये ऐसे वृत्त को हम अंतर्विभक्त सर्कल या डिवाइडेड सर्कल भी कहते हैं। नीचे एक उदाहरण भी दे रखा है जिसमें वर्टिब्रेट्स जो हैं, जैसे पिसेस, एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एव्स, मैमेलिया, उनके नंबर्स को हमने दूसरे कॉलम में प्रदर्शित कर रखा है। जैसे पिसेस के बीस हज़ार हैं, एम्फीबिया के पच्चीस हज़ार हैं और टोटल इनका आ रहा है इकतालीस हज़ार छः सौ। तो इसको हम पाई डायग्राम के रूप में, सर्कुलर डायग्राम के रूप में निरूपित करते हैं। तो सबसे पहले प्रत्येक क्लास की प्रजातियां या स्पीशीज़ जो हैं उनका प्रतिशत ज्ञात करते हैं। जैसे आपको फिश की स्पीसी, मत्स्य की स्पीशीज़ को ज्ञात करना है तो इकतालीस हज़ार छः सौ में से बीस हज़ार प्रजातियां मत्स्य या फिश की हैं। तो हमने उसका परसेंटेज निकाला twenty thousand divided by four thousand, forty thousand, forty one thousand six hundred into hundred, तो ये आता है forty eight point one percent. इसी प्रकार से बर्ड्स का निकाला, मैमल्स का निकाला, तो ये परसेंटेज आ गई। इस प्रतिशतता से कोणों के माप अनुसार निम्न अनुसार हम इनको एंगल में लेते हैं। जैसे मत्स्य 48.1 तो 48.1 अगर हम एंगल के रूप में लें तो कैसे लेंगे? भाई 360 का पूरा है तो 48.1 point into three sixty divided by hundred तो यह आ रहा है 173 डिग्री। इसी प्रकार से एम्फीबियंस का लें तो इनकी परसेंटेज सिक्स आ रही है तो सिक्स को हम 360 बाई हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा 22 डिग्री आ रहा है। इसी प्रकार से हम नीचे देखते हैं तो मैमल्स का लेते हैं, इनका 10.8 परसेंटेज आ रहा है ऊपर तो 10.8 को हम मल्टीप्लाई करेंगे 360 बाई हंड्रेड से तो ये 38.9 आ रहा है। अब इन सारे आंकड़ों को हमने इस वृत्तारेख अथवा कोणीय चित्र या पाई चित्र में डिनोट किया है। तो आपको जैसे दिख रहा है फ़िश 48.1 परसेंट है और इसका एंगल आ रहा है 173 डिग्री, तो हमने 173 डिग्री का इसका बना दिया। एम्फीबियंस आ रहे हैं हमारे 22 डिग्री, तो हमने 22 डिग्री पे एम्फीबियंस को ले लिया। इसी प्रकार से बर्ड्स आ रहे हैं हमारे आ, तो उनको हमने ले लिया, यानी कि ये ऑलमोस्ट 74 परसेंट आ रहे हैं, 74 डिग्री आ रहा है, तो हमने इसको ले लिया। इसी प्रकार से रेप्टाइल्स, तो पांचों मिला के 360 डिग्री के एंगल में, 360 डिग्रीज में फिट हो रहे हैं। तो अलग अलग सब डिवाइडेड पाई चार्ट है या सब डिवाइडेड पाई डायग्राम है ये। अब बात करते हैं हम थ्री डायमेंशनल ग्राफ्स की। तो थ्री डायमेंशनल ग्राफ्स जो हैं, जब समांकों के मानों में बहुत अधिक विषमता होती है तो वर्ग या वृत्त चित्र बनाना नामुमकिन हो जाता है, क्योंकि उनके वर्ग मूलों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। ऐसी कंडीशन में तीन विस्तार वाले या थ्री डायमेंशनल डायग्राम्स का उपयोग किया जाता है। इन चित्रों में तीनों विस्तारों, ऊंचाई, चौड़ाई, मोटाई या गहराई का प्रयोग किया जाता है। इन्हें हम वॉल्यूम डायग्राम या आयतन चित्र कहते हैं, क्योंकि इन चित्रों के आयतन द्वारा समांकों का प्रदर्शन किया जाता है। थ्री डायमेंशनल ग्राफ्स में अधिकतर घन चित्रों या क्यूब डायग्राम्स की रचना होती है। घन की रचना करने के लिए विभिन्न मानों के क्यूब रूट ज्ञात किए जाते हैं। धन मूलों के अनुपात में ही घन धनों की भुजाएँ बनाई जाती हैं। उस भुजा के माप के आधार पर एक क्यूब का निर्माण किया जाता है। जैसे नीचे आपको दिख रहा है एग्जाम्पल के एक अनुसंधानशाला में वानरों एवं मूषकों पर मासिक व्यय क्रमशः सत्ताईस हज़ार और दो सौ सोलह रुपये हुआ है। इसे थ्री डायमेंशनल आरेख द्वारा हमें प्रदर्शित करना है। तो जंतु, मंकी और माउस हैं। दूसरे कॉलम में व्यय सत्ताईस हज़ार और दो सौ सोलह है। तो सत्ताईस हज़ार का क्यूब रूट क्या हुआ? थर्टी और दो सौ सोलह का छः। अब क्यूब की भुजा या सेंटीमीटर में हम इसको लेंगे तो हमने क्या किया? थर्टी डिवाइडेड बाई टेन तो थ्री आ गया। और मूषकों के लिए हुआ सिक्स डिवाइडेड बाई टेन। तो मंथली एक्सपेंडिचर को हम नीचे निरूपित कर रहे हैं इस क्यूब के रूप में। एक साइड वानर है और एक साइड मूषक है। तो ये चित्र जो है ये आपका वॉल्यूम डायग्राम है, मंथली एक्सपेंडिचर मंकी और माउस का प्रदर्शन कर रहा है। आगे हम कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स जो स्टैटिस्टिक्स में काम आ रहे हैं, पैरामीटर्स, उनके बारे में आपको एक संक्षेप में आइडिया दे रही हूँ मैं। जैसे व्यक्तियों की या ऑब्जर्वेशंस की संख्या को हम पैरामीटर क्या है, कैपिटल एन, और स्टेट्स में इसको हम एन से दिखा रहे हैं। इसी प्रकार मीन का जो पैरामीटर है वो आपको दिख रहा है, लेकिन स्टैट्स में हम उसको एक्स के ऊपर बार लगा के दिखा रहे हैं। वेरिएंस का हम एस स्क्वायर करके दिखा रहे हैं। स्टैंडर्ड डेविएशन का हम एस से दिखा रहे हैं। पियर्सन या कोरिलेशन कोएफिशिएंट को हम आर से दिखाते हैं स्टैट्स में। Standard error of standard deviation हम एस ई के नीचे स्मॉल एस दिखाते हैं। तो ये सारे जो आ, आपको कैरेक्टरिस्टिक्स प्राचाल और सांख्यिकी में हैं वो आपको समझ में आ जाएँगे। आगे हम जब और आगे बढ़ेंगे तो ये सब आपको काम देंगे। नेक्स्ट मैंने आपके लिए एक एक्सरसाइज दी है, अभ्यास के लिए कुछ प्रश्न दिए हैं जिनमें आपको ग्राफ बनाने हैं, है ना, और फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन बनाना है आंकड़ों की मदद से। तो ये आप सॉल्व करेंगे तो आपकी प्रैक्टिस होगी और इस काम को आप अपने प्रैक्टिकल रिकॉर्ड्स में भी कर सकते हैं। इसके साथ ही हमारा ये टॉपिक स्टैटिस्टिक्स का, जिसमें ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डाटा जो है, यानी कि आंकड़ों का आलेखी निरूपण, ये टॉपिक हमारा आज समाप्त होता है। Thank you, धन्यवाद।